तो आपने पिछली वडियो में देखा होगा मेरे पास एक बाइक और थार थी तो एक दिन में अपनी बाइक लेकर कहीं जा रहा था तो रास्त में मुझे मेरा एक दोस्त मिलता है हम बात्चित कर रहे थे तो वो मुझे कहता है कि हमारे सिटी में एक नए गेरेज खुला है तो मैंने कहा उसमें कुण सी बड़ी बात है तो वो कहता है कि ऐसा ऐसा गेरेज नहीं है इसमें कोई सी भी कार मोडिफाइ कर देते है तो मैंने सुचा कि हम भी क्यों अपनी थार मोडिफे करवा देतो तो मैंने उससे एड्रेस पुछा तो उसने कहा कि हमारे शीटी एरपोट के आगे गेरेज है वहाँ पे मोडिफे कर देते सभी कार तो मैं अपनी थार निकलता हूँ और वहां लेकर चलता हूँ तो एरेपोर्ट तो आ गया भाई अभी आगे गिरेज वो रहा है वहाँ गिरेज तो पोज गया लेकिन यहाँ पे तो कोई नहीं है तो मैं थोड़ी दिर वेट करता हूँ मुझे सामने गिरेज वाला बंदा मिलता है तो मुझे पास चलता हूँ मैंने उसे थार को मोडिफाई कराने के बारे में पुछा तो उसने कहा कि कोई बात नहीं सर आपकी थार दो दिन में मोडिफाई हो जाएगी मैं वहाँ पे अपनी थार रख देता हूँ और चलके घर जाता हूँ दो दिन बाद यहाँ पे आएगे अपनी थार को गिरेज दिये हुए दो दिन हो गए तो फिर चलो गिरेज चलता है पैसे लेके पैसे ले लिया है तो फिर चलो भी गिरेज चलता है तो भी हम अपने बाइक लेके गेरेज जाएंगे बाद में हम अपने बाइक वहाँ पर रख देंगे बाद में कभी वहाँ से निकलेंगे तो वहाँ से अपनी बाइक लेके आएंगे और चला चलता है गेरेज मैं गेरेज बहुत चुका हूँ और पिछली बार की तरह यहां पर कोई नहीं है गेरेज वाले भाई यह मुझे सामने दिखते हैं तो फिर में वहां चलता हूँ आप जाने के बाद मैं उससे पूछता हूँ कि भाईया मेरी थार मोडीफाई हो गई वो मुझे कहते हैं कि बाई शाब चलाने वह बहुत ही मज़ा रहें ऐसे लग रहे कोई हम भी ट्रक चला रहे है और सभी कार छोटी छोटी दीख रही है तो फिर चला अभी हम अपने मोश्यों ट्रपो घर लेके चलते हैं तो फाइनल हम अपने घर पहुच चुका है आपको वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोमेट बताना आपको हमारा मुश्य ट्रफ कैसा लगा इलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई